तो दोस्तों, ढेर सारे काम के बीच जब बनानी हो आसान सी कम चीज़ों में बनने वाली मिठाई जो कि इतनी ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है कि आप किसी बाज़ार वाली या हलवाई वाली मिठाई से ये कम नहीं है। और ना तो इसमें खोया यूज़ हुआ है, न मावा, न चाशनी, न गैस चलाना। बहुत ही आसानी से और बहुत बढ़िया मिठाई बन जाती है घर के कुछ ही इंग्रेडिएंट से। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हम ये मिठाई बनाने वाले हैं भुने चने से। तो भुने चने जो हमने लिया है वो बिल्कुल खिले खिले हैं, ठोस वाले चने नहीं लेने हैं। इस तरह से एक एक दाना खिला हुआ है। तो दो कप हम भुने चने लेना है। इनको हम रखेंगे एक किचन टॉवल में और इसको फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद हम इन्हें अच्छी तरह से इस तरह से मसल लेंगे जिससे इसके छिलके निकल जाएँ। बहुत ही आसानी से छिलके निकल जाते हैं। तो देखिए इस तरह से हमें छिलके निकाल लेने हैं और जो इसके छिलके हैं उसको साफ़ कर लेना है। चाहे आप फूंक मारकर साफ़ कर लीजिए या फटक कर साफ़ कर लीजिए, हल्के होते हैं। और इस तरह से हमें बिना छिलके वाले चने लेने हैं। तो देखिए अगर एक आध इसमें छिलके हैं तो उनको निकाल लीजिए या चने ठोस वाले हैं उनको निकाल कर किनारे कर लीजिए, मिठाई में अच्छे नहीं लगेंगे। बिना छिलके वाले भी भुने चने मिलते हैं मार्केट में, वो भी आप ले सकते हैं। तो चलिए इनको हम डाल लेते हैं एक जार में और इनको हम पीस लेते हैं। तो एकदम महीन सा पाउडर हमें बना लेना है और अब एक छलनी लेंगे, उससे हम इन्हें छान लेंगे। इनको हमें छान कर ही लेना है जिससे इसमें जो बड़े चने के टुकड़े हों वो निकल जाएं। तो इन्हें हम किनारे कर लेंगे। तो अभी इसके अंदर हम डालेंगे आधा कप पिसी हुई चीनी। इसकी जगह आप खाड़ ले सकते हैं या पिसी हुई मिश्री ले सकते हैं। आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने लिया है मिल्क पाउडर, इससे खोए जैसा टेस्ट आएगा इस मिठाई में। और फ्लेवर के लिए एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। तो चलिए अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम लेंगे एक कप मलाई वाला दूध। दूध हमें ठंडा ही लेना है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। अच्छे से मिला लेंगे सारी चीज़ों को। तो देखिए इस तरह से स्मूथ सा डो तैयार कर लिया है। अब हम इसके ऊपर एक चम्मच घी डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे जिससे ये हाथों में चिपके भी नहीं और इसका टेस्ट भी इस मिठाई में अच्छा आएगा। घी की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अच्छे से मिलाने के बाद देखिए ये सॉफ्ट डो बन गया है। अब मैंने एक barfi वाली ट्रे ली है, इसके ऊपर थोड़ा सा घी हम लगाकर चिकना कर लेंगे। इसकी जगह आप थाली भी ले सकते हैं और घी की जगह आप बटर पेपर या एल्युमिनियम फॉइल भी लगा सकते हैं। तो अच्छे से चिकना करने के बाद हम इसके ऊपर ये डो रखेंगे और इसे अच्छे से फैला लेंगे। ऊपर से चिकना करने के लिए स्पेचुला या गिलास के पेंदी में घी लगाकर भी चिकना कर सकते हैं। इस तरह से हम सेट कर लेंगे और सेट करने के बाद हम इनके ऊपर थोड़े से डाल देते हैं ड्राई फ्रूट्स। इन्हें डालने के बाद हम अच्छे से इन्हें सेट कर लेंगे जिससे ये अच्छे से चिपक जाए इनके ऊपर। अब हम इन्हें 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे।
दस मिनट बाद ये देखिए अच्छे से सेट हो गए हैं। तो चलिए अब हम इन्हें काट कर दिखाते हैं ये कितने स्मूथ से और कितने अच्छे से ये कट जाते हैं। पहले हम किनारे के हिस्से को निकाल कर किनारे कर लेंगे जिससे barfi का शेप अच्छा आए। अब हम इन्हें barfi के शेप में या चौकोर शेप में काट लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने चौकोर चौकोर पीसेस में इन्हें काटा है और बहुत स्मूथली ये कट जाते हैं, बिल्कुल भी बिखरते नहीं हैं और एकदम हलवाई स्टाइल में ये barfi हमारी बनकर तैयार हो जाती है। तो देखिए इसका टेक्सचर देखिए, यकीन नहीं होगा कि ये barfi आपने घर पर बनाई है, वो भी भुने चने से। खाने में ये barfi बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए अब हम इन्हें तोड़ कर दिखा देते हैं।
ये देखिए।
पाँच मिनट में बनने वाली मिठाई है। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।